हाई फ्रेंज वेलकम टो अंसारी 29 मैं नेम ही शाव अंसारी दोस्तों फायरलाम कोर्स के 7th वीडियो में हम लोग देखेंगे कि MCP और हुटर यानि मैनुल कॉल पॉइंट और जो हुटर होते हैं यह क्या है और यह इसकी जरुवत क्यूं है और हम लोग इसको किस तरीके से व होते हैं तो वह भी हम लोग देखेंगे ताकि आपको जब आप इंडस्ट्री में काम करते हैं जब आप इंटर्व्यूज देते हैं तो आप जो है बहुत ही इसी तरीके से उनको एक्स्पेंट कर सेगे उसके बाद कलर कोड़ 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 इंपॉड़ का अगर आप अगर इंटर्व कोड़ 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 करना जरूर इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाए थे शिक्स्त मैंने अब तक वीडियो बना चुक है फायर आलाम कोर्स के रिलेटेड उमीद करता हूं जो भी मेरे वीवर्स हैं जो मेरे वीडियो कंटिन्यूज देखते हैं वे छे वीडियो जो मैंने पूरे बनाए हैं उमीद करता हैं यह सारे वीडियो उन्होंने देखे हैं मैंने पिछले जो छे वीडियो बनाए हैं वहती बेसिक से बनाए हैं अगर आप वीडियो को कॉर्स को कंटिन्यू करते हैं तो आगर आपको कॉर्स कंटिन्यू करना है तो आप आपको one by one जितनी भी मेरी वीडियो है, वो आप देखिए, क्योंकि एक वीडियो दूसरी वीडियो पर depends होता है, आप डारेक्ट लेकर कोई भी वीडियो को skip करेंगे, तो आपका जो basic fundamental है, जो basic fundas है, वो आपके skip हो जाएंगे, फिर आगे आने वीडियो में आपको problems जाएग तो मैं आपको जरूर recommend करूँगा कि पिछले वीडियो देखिए, पिछले वीडियो देखने के साथ सा notes बनेगी, तो मैं आप देख सकते हैं, यह 6 वीडियो मैंने जो है, अल्रडी बना के रखे हुए, यह मेरा 7th वीडियो है, तो चलिए दोस्तों, मिनना time भी इसके हम लो क्यों पड़ती है, देखे, अगर आप मान लीजे, आपको office area में आया या को industry में, जहाँ पर आप देख रहे हैं कि fire हो गया है, fire लग गया है, और smoke detector जो है, वो अभी तक sense नहीं किया है, क्योंकि उसको कुछ time लगता है sense होने के लिए, लेकिन आपने देख लिया और आप य यह सोच सकते कि यह fire बढ़ा हो सकता है, तो आपके nearest में जो भी fire call point होता है, अब उसको press करेंगे, क्योंकि यह इसका नाम ही है manual call point, यहनी manual मतलब इसमें इंसान का intervention है, यहनी इंसान की help से या इंसान की मदद से ही यह जो activate होगा, तो आप उसको press करेंगे, तो fire alarm जो panel है, उस होती है, तो आपको हमफूल नहीं क्योंकि इसको पर कोटिंग होती है, आप उसको press करेंगे, तो जो अंदर एक switch होता है, वो activate हो जाएगा, activate होने के बाद, जो fire alarm पैंदल हो जाएगा, उसको indicate हो जाएगा, मतलब कहीं तो fire हो है, और automatically hooters sound करना start कर देंगे, तो इस तरीके स हम लोग manually fire alarm panel को ये बताते हैं, कि fire alarm activate हो है, और basically आप देखेंगे, तो जितने भी fire call points होते है, वो सारे red color में होते है, ठीके, I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा, manual call point, अब easily जो है, अगर इंटर्यूर आपस का पूछता है, तो आप उसको बहुत ही easy तरीके से explain कर सकते हैं, कि MCP का मतलब हो, तह है manual call point, अगर हम लोगोंने fire देख लिया है, और fire बढ़ सकती है, और smoke data activate नहीं हुआ है, तो हम लोग उसको press करके, जो activate fire alarm panel को कर सकते हैं, उसके बाद देखते हैं, कितने type के MCP available है, देखें, जैसे जैसे जितनी भी companies होती हो, वो अपने MCP को अलग तरी काम करते है, सारे MCP एक ही तरीके से काम करते है, किसी में pull होगा, किसी में press होगा, पर जो उनका fund है, वो बिलकु से में, जैसे अब यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे मैं आपको बताया है, कि इस point पर आप जब press करेंगे, तो आपका MCP activate होगा, यहाँ पर यह देखेंगे, यहाँ पर pull down है, यह जो handle है, तो यह handle का pull करेंगे, तो आपका MCP activate हो जाएगा, यहाँ पर आप देखेंगे, यह बहुत ही old model का है, मतलब यह अब use भी नहीं होता है, पर फिर भी मैंने आपको दिखाने कोशिच कह के, आपको इसका भी knowledge होना चाहिए, यह भी basically यहाँ पर आ यहाँ पर बड़न है, यहाँ पर ग्लास को प्रेस करते हैं, तो ग्लास ब्रेक हो जाती है, और जो switch हो भार आ जाता है, और यह जो side में जो light है, वो on हो जाती है, यह indicate करता है, कि जो ग्लास हो ब्रेक हो चुकी है, और MCP activate हो गया, अच्छा, इसको activate करने के लिए यहाँ पर और जो MCP activate हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे, यह notify का है, आप इसे बहुत लोगों ने देखा होगा, बहुत ही common है, इसको यहाँ पर यहाँ पर जो space है, जब आप space में आपकी finger आल के इसको push करेंगे, तो push करने के बाद यह MCP activate हो जाएगा, अच्छा, यह तो मैंने आपको बता जी activation, इसको reset कैसे करते हैं, जैसे आप अगर यह MCP की बात करेंगे, तो इसको reset करने के लिए जो glass है, यहाँ पर एक screw है, यह screw का जब open करेंगे, open करने के बाद एक glass की plate आती है, जब project होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, जो clients होते हैं, उनको extra plates दे करने हैं, उसको fix करने हैं, यहाँ पर, इस case में देखिए, इस case में कोई भी आपको fix निकरना होता है, यहाँ पर एक key दी होती है, यहाँ पर, यहाँ पर key simply insert करना है, insert करके इसको open करना है, open करके handle को वापछ से उसकी position पर आका उसको lock करने है, that's it, उसमें कुछ भी आपको replacement करने के ज़री होती है बस यहां पर की होना बहुत ज़री है सेम केस यहां पर भी इसी तरीके से यहां पर भी इसी तरीके सा इसी होता है आपको की इंसर्ट करना है उसको ओपन करना है जो यह जब आप प्रेस करेंगे तो यह नीचे की तिरफ चले जाते है तो आपको क्या करन उपन करना है उसको ओपर करके वापस उसको क्लोस करता है यह हो गया रिसेट है तो मैंने आपको पता है कि कौन-कौन से कलर का हम लोग रेड रेड का इस्तेमाल करते हैं टिक है green का यूज हम लोग दो जगापर करते हैं बैसिकली मैंने जितना देखा है एक तो गैस्योब है जरी जब आपने देखें एक यह फैम तू इट का जो भी सिस्टम होता है, उसके डॉर के बाहर, सर्वर रूम के बाहर या जो भी क्रिटिकल रूम उसके बाहर दो टाइप के MCB लगे होते हैं, तो जो ग्रीन वाला होता है, वो बीसिकली रिलीस के लिए होते हैं, नहीं मान लीजिए, आप फायर लग गगी है, और फायर लग इसको भी MCP ही बोलते हैं, तो यलो कदा को जो MCP है, यह गैस को अबाट करने के लिए, जैसे मान लीजिए, डिटेक्टर एक्टिवेट हो गया, डिटेक्टिवेट होने के बाद जो हर टाइमर स्टार्ट हो गया, अब 60 सेकंड का टाइमर के बीस में आपने ये देख लिया यह मैं FM Toronto सिस्टम की बात कर रहा, अगर आपको फूल नौने चाहिए तो मेरे FM Toronto का वीडियो देखिए, उपर लिंक पो मैंने दिया हुए, बहुत ही एजीली एक्स्पें किया हुए, आपको एनिमेशन के जरिये से, तो यह जो यलो वाला MCP है, यह यलो वाला MCP है, इसमें हम लोगों को basically क्या करना होता है, कि यह abort के लिए उसके जाते हैं, यह अगर timer स्टार्ट हो गया है, और आपको gas को release होने से बचाना है, मतलब जिसे अप इतना फार है कि आप इसको control कर सकते हैं, जब आप yellow color का MCP को press करेंगे, तो manual abort यहनि आपकी जो gas है, वो timer वो stop हो हैं, वहाँ पर भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, उमीद करता हूं दोस्तों आपको अब तक इसकी MCP की knowledge पूरी तरीके से मिल गई होगी, अब हम लोग देखेंगे placement of MCP, यानि हम लोगों को MCP को कहा का install करना है, every fire exit, जो भी staircase है, उसके fire exit door होते है, वहाँ पर MCP को install कर में होना चाहिए, उसके बाद reception पर MCP का होना जरूरी है, जितनी भी आप MCP लगाएंगे, तो ये सारे MCP जो है visible होना चाहिए, या ऐसा नहीं कि आपने MCP लगा दिया और उसके बाद आपने कुछ भी रख दिया, कोई cupboard बना दिया, या कुछ भी ऐसी चीज रख दिया, वह जो जो space है, काफी खुला होना चाहिए, visible होना चाहिए, in case of emergency, किसी भी employees को या किसी भी person को easy तरीक से दिख सके और वह उसको operate कर सके, ठीक है, अच्छा, ये एक है कि अगर, मान लीजे, आपका open area है, मान लीजे, आपका workstation है, जहां पर आपने entrance पर MCP लगा दिया, तो दूस दूसरा MCP आप कहा लगाएंगे, दूसरा MCP, जो है, at least 30 meter के distance के आप कहीं भी लगा सकते हैं, यानि, मान लीजे, अगर कोई ऐसा incident हो जाता है, तो इतना MCP धूर ना हो कि, जो भी staff है, जो भी person है, वहां तक पहुचने में उसको देर हो सके, तो 30 meter जो है, तो आप जो है, द इसका आप इजील दर्श दे सकते हैं, जैसे के, जबी भी fire alarm activated होता है, तो जो sound करता है, जो आपको intimate करता है, जो आपको बताता है, वो hooter ही बताता है, जबी भी कोई-पी detective होता है, या आप manual call point से प्रेस करते है, तो जो सबसे पहले आपको आवाज आती है, वो hooter के जरीए कि यहां पर कह पाना मुश्किल है कि कोई ऐसा एरिया है जहां पर बहुत ही साइलेंस है तो वहां पर आपका जो साउंड का लेवल हो अलग होगा, कोई मॉल है ठीक है न कोई रेस्टोरेंट है डेटा सेंटर है एरपोर्ट है तो हर जगे पे अलग-अलग इसका डीबी लेवल होता है उम्मीद करूँगा एक छोटा से वीडियो बराने की जिसमें मैं आपको क्लासिफाइड करके दिखाऊ कि कौन से एरिया में कितने का डीबी लेवल होना चाहिए तो बिसिकली यह फायर होटर है और यह जो हुटर्स है यह कंवेंशनल हो जाइडर से वो फंडामेंटल विल्कुल भी दोनों का भी सेम है कोई भी इसमें चेंज़ नहीं होता है ठीक है पिछ होते हैं तो हुटर्स को सेटिंग के अर्च कर सकते हैं उसी के साथ सेंगे यह बिंग दोनों में क्या डिफरेंस है तो बहुतर moi आफ में आपको बता दिया अब यह फ्ले था गोनान होता हम अब हूम चाहिए वह सलिगा यह फ्लेशर में यह जो पार्ट डेखेंगे आप यह वाला पार्ट यह जो पार्ट है दोस्तों यह इसके अंदर जो होती है अच्छा यह हम लोग इस्तेमाल करते हैं जितने भी जो critical room है और ज्यादते इसका इस्तेमाल हम लोग जो से मालीजी अपका fire exit है तो fire exit door के उपर लगाने से क्या होता है जब यह activate होता है तो इसकी lights आती है जब जब यह आफिस में काम करें और जब fire alarm active होता है तो आवाज आती है और आप घबरा जाते है तो आपको यह समझ में नहीं आता है कि मैं किदर जाओं अगर आपको पता है कि fire exit door इज़र है तो यह direction का भी काम करता है जैसे आप अगर fire exit door के उपर अगर इस तो लगा देंगे तो इसकी lights से यह पतर लगता है कि हाँ यह जो door है यह fire exit का door है और मुझे इस तरफ जाना है ठीक है तो यह flasher का भी इस तरीके अंदर भी लगाना है उसके बाद हम लोग देखते हैं इसके installation यह नहीं इसको कहा install करना है तो इसको installation के लिए every fire exit हो जितने भी fire exit हो जैसे कि आपको बता है every fire exit door में इसको हम लोग इंस्टाल करना है उसके बाद every office area entrance जितने भी entrance इसको में आपको बता MC भी लगाते है वही ह हम लोग इसको लगाना है basement area में भी हम लोग इसको install करना है इसकी height क्या होगी तो ceiling से इसकी height है वो 30 meter 1.5 meter इसकी height होना चाहिए 1.5 meter जो है इसकी ceilings इसकी height होना चाहिए और visible होना चाहिए और अगर flasher है तो directly visible होना चाहिए तो basic है इसका fund आप easily दे सकते हैं उमीद करता हूँ दोस्तों आपकी जो MCP और hooters के related जो भी आपकी queries होगी वो आपकी clear हो गई होगी और जो मेरा course आपको जो चल रहा है वो इसी तरह के से आप continue कीजिए पिछले videos नहीं देखे हैं तो पिछले videos देखिए ताकि आपका जो basic के वो strong हो सके और आप जब इंडियन कंपनी या गल्फ कंट्रीज में जब इंटर्वीज देंगे तो आपका इंटर्वीज पुरी तरह के से crack हो सके तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए